लखनों में CNG और PNG हुई महेंगी, CNG की कीमत प्रती किलोग्राम 2.40 रुपए बढ़ी, PNG की कीमत में भी 2 रुपए स्टैंडर्ड क्यूबिक मीटर की हुई बढ़ा हत्री ग्रेटर नोड़ा में फिर दिखाते इज रुपटार का कहर केंटर ने जुग्यों को मारी टक कर जुग्यों में सो रहे दो लोग गंभी रुप सिखाए प्रीकुरा में एबी वीपी कारकर्टाओं पर चाकु से हुआ हमला हमले को लेकर उठी गिरफ्तारी की मांग वामपत का पूका गया पतला देश में कोरोना संक्रमन की रफ्तार हुई धीमी 24 गंटे में आए 12,514 नई मामले 12,718 रुप्रों स्वास्त नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजो नराय तेल की बढ़ती कीमतों से पहले ही आम जनता परिशान है आप कमर्शियल एल्पीजी गेस सिलेंडर के दाम में भी बेताहाशा बढ़ोतरी हो गई है कमर्शियल सिलेंडर के लिए ल्पीजी की कीमतों में आज से 266 रुपय की बढ़ोतरी हो गई है दिल्ली में 19 किलो के कमर्शियल सिलेंडर की कीमत आज से 2000 रुपय पचास पैसे हो गई है जो पहले 1700 रुपय थी हलाकि घरेली ल्पीजी सिलेंडर की कीमत में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है इससे पहले एक अक्टूबर को 19 किलो वाले कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में बढ़ोतरी की गई थी दिल्ली में 19 किलो वाला कमर्शिल एल्पीजी सिलेंडर 1600 रुपए से बढ़कार 1700 रुपए हो गया था कौकता में 1800 रुपए, मुंबई में 1600 और चिन्नाई में 1800 रुपए हो गया है 6 अक्टूबर को सरकारी केल कम्टियों ने नौन सबसिडी वाले ल्पीजी गैसलेंडर के रेट्स में इज़ाफा किया था दिवसानम बोड भंग नहीं होने से किदारनाथ, पदिनाथ, गंगोतरी और योमिनोतरी धाम के तीट प्रोहितों में रोश है इसी करिम के दारनाथ पहुँचे पूर्वसीयम तरवेन सिंग्रावत का तीट प्रोहित समाज ने विरोध किया तरवेन सिंग्रावत को संगम सिद्पुल से आगे नहीं जानी दिया गया तिर्थ प्रोईतों और हक अकुक धारियों ने इस दोरान खूम नारे बाजी किया और उनका जम कर विरोध भी किया है रुध प्रियाक के तस्फिरें आप देख रहे हैं कि दारनाथ पहुँचे पुर्वसीयम त्रवेन सिंग्रावत का यहां पर विरोध किया गया है दरसल दिविस्थानम बोड भंग नहीं हो पाया है जिसकी वजो से किदारनाथ, पतिनाथ, गंगूर्त्री और मुनत्री धाम के जो तिर्थ प्रोईत हैं वो काफिज जादा नाराज नजर आ रहे हैं और इसे कड़ी में जो पकिदारनाथ पहुँचे पूर्वसीयम त्रवेन सिंग्रावत तो वहां तिर्थ प्रोईत समाज ने उनका विरोध किया है त्रवेन सिंग्रावत को संगम स्थित्पुल से आगे नहीं जाने दिया गया तिर्थ प्रोईत और हक फुपुखधारियों ने सुरांग खूब नारेवाजी की है और उनका जमकर विरोध भी किया गया है तो रुद्प्याग में के दारनाथ पहुँचे पूर्वसीयम त्रवेन सिंग्रावत का जमकर विरोध किया गया है यहां के जो पुरोईत थे उन्होंने साफतोर पर क्या दिया है कि दिविस्थानब बूर्ड भंग नहीं किया है अब तब इसको लेकर वो काफी जादा नाराज हैं और इसलिए उन्होंने आगे बढ़ने नहीं दिया गया जैसे कि सरकार ने दो महिने का टाइम तीर्ट प्रोईतों के पास मागा था और सरकार ने वादा खिलापी करके कल जो है और इसे कबर पर जादा अपडेट के लिए सुभार श्कॉर्ड हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है जिसके नाराज़गी जो है वो साधू संतों में और जो तीर्ट प्रोईत हैं उनमें सापतोर पर नजर आती है पूर्वसीयन तरवेन सिंग रावत पहुंचे हैं उनको आगे बढ़ने नहीं दिया गया इतनी नाराज़गी जी बिल्कूल ज्यसे ही देवस्थानम बोड का गठन किया गया धा उसके बार सी देखा गया था पिर्त परोईत हैं जो तर्कार के खिलाफ नजर आ विदान सबस्ते जरूर सरकार के तरक से उस समय आउद किया गया था और तीर्स प्रोष बहुत अधिक सट्किया में विदान सबस्त हराब करने भी कोई होते हैं जिसके बाद सरकार को लगा कि उनके हखवूपों को लेकर कही नहीं विरोज भाशी जो बात है वो जो तीर्स प बोड है उसको भंग नहीं किया गया है हाला कि जैते ही सिर्वेल सिंग रावत को हटाया गया था उसके बास तीरा सिंग रावत में बात जरूर गई थी कि देवस्तानम बोड पर चट्चा की जाएगा लेकिन कहीं तक आई अब उसकर सिंग धामी की सरकार को चुपी है और बावजूद भी अभी उनके हक हुँ जो उनकी मांगे थी वो पूरी नहीं हुई हाला कि इसको लेकर एक बड़ी कमेटी जरूर बनाए गई थी जिसमें ध्यानी जी को अधिया गया था लेकिन उसके बावजूद भी बहुत देर लग रही हैं और कुछ दोनों पहले भी इ बैटके भी थी मुख्यमंति पुषकर सिंग धामी ने भी आश्वासन दिया था कि जल्दी से खत्म किया जाएगा लेकिन उसके बावजूद भी बहुत देर लग रही है ऐसे में तीर्थ प्रोईद बहुत नाराज हैं ऐसी स्थिति में आगे क्या कदम सरकार उठा सकती है जी बिल्कुल कहीनने करी नाराज districts साफ़त से नजर आती है यैंकि इस तरही के पूर मुख्यमंतिर प्रूइन सिंग रावद आप किदाना अधां पह 움직िए देर दर्शन करने के दार लाते हैं लेकिन कहिने कहीन जो TYs ते इनुकी नाराज की साफ़त से करे नाराजी इस फोत रे कि इस बाद से ला जा जा सकता है खिर वाप संबाला जाए उनको लेकर कोई ए फैसला लिया जाए लेकिन लंबा समय निकल गया और अभी तक कोई भी बड़ा पैसला उनके हाग में नहीं आया है जिसका विरोज करते हुए नजर आ रहे हैं अला कि उन्हें मुख्यमस्री से बिलाता है कि मुख्यमस्री ने जरू का था कि दो महीने के अंदर उनका जो यह देशानम बूर है उस पर च बहुत शुक्री है तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए आप नजर बना के रखेगा अपडेट लगातार आपसे लेते रहेंगे तो तिर्थ प्रोईतों में खासा रोश नजर आ रहा है देविस्थाना बोड अब तक भंग नहीं हुआ है जिसको लेकर पूर्वसिया अंत जानसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे तबाब राज़ुतिक पार्टिया यूपी का दौरा कर रही हैं इसके साथ ही ममता बेनरजी सपाप्रमो का खिलीश उसे भी मुलाकात कर सकती है तो उत्तरप्रदेश में सियासी हल चल साफ्तोर पर बनी हुई है और इसी कड़ी में अब ममता बेनरजी भी उत्तरप्रदेश का रुख कर सकती है दरसल उत्तरप्रदेश में विदान सभाज चुनाव नस्दीक आते ही सियासी पारा चड़ा हुआ है तो वैसे वैसे तमाम पर्श्रूमंगाल के मुख्यमंत्री और ट्यम्स kwest माम्ता बिनर्जी अगले महीने यूपी का रूप करेंगी जिसकी तेयत ममता बिनर्जी अगले महीने वान असी आ रही है और रह जोतान ओर इनर्जी से मंता बैनर्जी अखले स्वियादव से भी मुलाकात कर सकते है clone अलिगर पहुंचे प्रगदेशील समाजवादी पार्चे के रास्टिया अधियक्ष श्रिफवाल यादव ने मीडिया से बात्चीत करते हुए अखली श्रियादव के जिन्ना वाले बयान पर कहा कि हम तो अश्वाक अल्लाग खां को जानते हैं हम एपीजी अब्दुलकलाम को जानते हैं और हम वीर अब्दुलहमीद को जानते हैं जिन्नोंने टैंक तोड़े थे शहीद हुए थे इनको हम जानते हैं उनको तो हम जानते नहीं हमारा जन भी नहीं हुआ था नाम तो सुना है लेकिन जब हम नहीं जानते तो तुलना क्या क हम जानते हैं यह हम जानते हैं मेरा जनम भी नहीं हुआ था तब नाम तो सुना होगा नाम तो सुना है लेकिन तब क्या तुलना की जा सकती है महात्मा गांदी से पटेल से और जवालल नहरू से जिन्ना गी जब हम जानते ही नहीं तो तुलना हम का तुलना दिली में साल डेंगू के मामलों ने कई सालों का रिकॉर्ड तोर दिया है अस्पतालों मिलाज को आने वाले मरीजों की काफी भिर देखने को मिल रही है राजधानी के खराब होती स्थिती को देखते हुए स्वासमंत्री वंसुक मनाविया दिली सरकार के साथ एक मीटिंग करने जा रही है दरसल केंद्रे स्वास मत्रीवन सुप मनाविया रास्ट्रे राजधानी दिल्ली में आज डेंगू की स्तितिके समिक्षा करने के लिए दिल्ली सरकार के साथ एक खास बैठक करेंगे बैठक में डेंगू के मामलों में बढ़ोतरी पर नियंतरन पाने में केंद्र किस प्रकार दिल्ली सरकार के सायता कर सकता है इस पर शर्चा हो सकती है बैटिक में राजट्य रोग नियंतरन केंदर राजट्य वेक्टर जनित रोग नियंतरन कारक्टरम के अधिकारी भी मौजूद रहेंगे नगर निकाय की तरफ से दिगई जानकारी के मताबिक हाल में राश्वे राजधानी डिंगू के मामलों में काफी बढ़ाती देखी गई है इस साल के एवल दिल्ली में डिंगू के करीब 1000 मामले आ चुके हैं पिश्री सब्तार डिंगू के 280 मामले दर्ज किये गए थे एक तरफ जात युहार के सीजन में कोरोना संकरमन के फैनली का ख़तरा मंड़ा रहा है तो वहीं दिल्ली में लगता डिंगू के मामले बढ़ते जा रही हैं जिसको देखते हुए सभी लोग डरे हुए हैं बतादे की राजधानी में डिंगू के इतने मामले बढ़े हैं कि मरिजों को रामलीला मैदान में बने कोविट सेंटर में शिफ्ट किया जा रहा है तो दिली में एक बार फिर से डेंगू का कहर देखने के लिए मिल रहा है आज के इंदर सरकार राजी सरकार के बीच बाक्चित हो सकती है इस पर किस तरह से काबू पाया जाए लोगों को किस तरह से जाकरू किया जाए इस पर भी चर्चा हो सकती है ग्रेटर नोड़ा के बादलपूर्थान अश्वेत्र में तेजरप्तार केंटर ने फुटपात पर बनी जुग्यों को टक्कर मार दी जिस समय इस टैंकर ने जुग्यों को टक्कर मारी हो उस समय लोग उन जुग्यों में सोई हुए थे केंटर के टक्कर मारते ही वहाँ पर चीफ को कार मज गई और इस हाथ से में दो लोग खायल हो गए हैं सुचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस अस्थान ये लोगों ने खायलों को लीटी अस्पताल में भरती कराया आजसे के बाद आरुपी ड्राइवर केंटर को छोड़ कर मौके से फरार है तो गुरेटे नॉड़ा का एक पुरा मामला है जहां पर तेज अरफतार केंटर ने जुग्यों को तक्कर मार दी जुग्यों में सो रहे दो लोग जिससे गंभी रूप से खायल हो गए वहीं केंटर का जो ड्राइवर था वो मौके से फरार बताये जा रहा है जिसके तलाश की जा रही है वहीं दोनु घायलों को अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराये गया तो ग्रेटर नोड़ा की तस्वीरे आप देख रहे हैं जहां पर तेज रफतार केंटर ने जुग्यों में जोरदा टकर मार दी इस हाथसे में दो यूवर कमपी रूप से खायल बताये जा रही हैं जिनें अस्पताल में भरती कराये गया है त्युहारों के बीच देश में कोरोना संक्रमन की रफतार सुस्त पड़ती नजर आ रही है पिशले तीन दिनों से कोरोना के दैनिक मरीजों का आकड़ा कम हो रहा है बीदे 24 घंटों में संक्रमन के 12,514 नई मामले सामें आए हैं जबकि 254 लोगों की मौत हुई है वहीं 12,718 लोग स्वस्त हो चुके हैं इसके लावा कोरोना के सक्रिय मामले भी कम हो रहे हैं देश में सक्रिय संक्रमित मरीजों की संक्या अब 1,58,817 तक पहुँच गई है इस संक्या 248 दिनों बाद आई है तो त्युहारों से पहले कोरोना के धीमी रफ्तार कहीं ना कहीं लोगों के चहरों पर मुस्कुराहट ला रहे हैं लेकिन सापधान अभी रहना है लापरवाही नहीं करनी है क्योंकि कोरोना अभी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है तो बीते 24 घंटों में 12,514 नहीं मामले सामनी आए हैं ऐसे में बीते 3 दिन से आकड़े धीरे धीरे कम हो रही है अलिगर्ड के थाना गांधी पार्क इलाके की अच्छल तलाप पर महानगर अलिगर्ड की अखिल भारते विद्यार्थी परिश्ट के चात्रों की तरफ से त्रिपुरा में वामपत के लोगों की तरफ से साजश के तहत अखिल भारते विद्यारती परिश्यत के कारकरताओं के उपर किये गए हमलों को लेकर विरोध प्रदर्शन करते हुए वामपत का पुतला फूका गया है जो आत्रीपुरा में विद्यार्थी परिशत के कारकरताओं की तरफ से एक स्कूल के अंदर सदस्ता कारकरम का आजिन्ट किया जा रहा था उसी दुरान स्कूल के ही कुछ टीशों ने चात्रों के साथ मेलकर सदस्ता कारिक्रम कर रहे विद्यारती परिशत के लोगों के उपर पत्राव करते हुए चाकों से हमला बोल दिया वामपत के लोगों की तरफ से साप्रदाइक हिंसा फैलाते हुए विध्यारती परिशत के लोगों के ऊपर बरबरता पूरवक किये गए हमलों के बाद विध्यारती परिशत के लोगों को जखमी कर स्कूल टैंपस से बाहर निकाल दिया गया त्रीपुरा में विद्यार्थी परीशत के लोगों के ओपर किये गए वरबर्टापूरवक हमले के बाद अलिगड में विद्यार्थी परीशत के चात्रों के तरफ से सडकों पर तरकर विरोध पर दर्शन किया गया है अलिगड की तस्विरे आप देख रहे ही वी विपी कारकरता ओपर चाको से हमला किया गया जिसके विरोध में अलिगड में यहाँ पर वामपत का उतला भी देहल किया गया है तो हमले को लेकर गिरफ्तारी की मांग जोर पकड़ रही है कि शात्रों के लिए संदेश है यहां आएं किसी भी टाइम यह तो ट्वार्ट की लाइब्रेरी है और अपना पढ़ें सेल्फ स्टेडी करें यहां पर हम सारी फैसिलिटीज दे रहे हैं जैसे बच्चे के लिए कमफर्टेबिल सीट्स हैं एसी है वाइफाई है और न्यूज लाइब्रेडी का जो कंसेप्ट है यह दीरे दीरे बहुत अलीगर में बढ़ रहा है तो हम भी इसको प्रमोट करेंगे चात्रों कई तरी की सुवधाई है जैसे डिजिटल की जैसे विदैक जी ने भी बात करी वाइफाई की सुवधा है एसी की सुवधा है और लाइब्रेडी यह उपर कर दे लिए हरी सनाप कीरतन और उन्हें सथ मार्घ बढानी की कुशिश करने के लिए ठिवसीय कारिक्रम किया गया तो मत्रह की तस्वीरिया आप देख रहें दिवसीया का आयोजन यहां पर किया गया है दरसल कैडियों की बीट जयाकर यहाँ पर रखा था के दिए यों को सही मार्ड पर लाने के लिए और भगवान का यहां पर स्मरड किया गया है से के तहत कि एक पुस्तर यहां पर कैदिए को बाटे गई हैं ताकि वू सही मार्ड पर आएं उनके मन में भगवान नाम की जोती हुँ हुआ है हम लोग जेल में यह हैं कि जो यहां के जो प्रजा है इनको भी उदार करना चाहिए आइक्चली हम लोग सब है बाउदिक दुनिया में एक जेल जैसे ही है लेकिन यह ज्यादा दुखी है और सादू कर लेक्षन है कि परदुख का दुखी तो जो दुखी विकती है हम लोग बागवान के जो किरतन किया और बगवान के गीता बाटा और बगवान के गीता का पारे में समझाया उसको और डेली जो साधना करने का प्रवर्ति उनको बता दिया सारणपुर के गागल हिडी शेत्र में वाहिता की संदीद परस्तुतियों में वौत हो गई वहीं मर्दक माहिला के परिजनों ने ससाल पक्ष पर माहिला को फांसी देने का आरूप लगाया है और ससाल पक्ष के खिलाब थाने में तहरीर दी, वहीं पुलिस निशप को कबजम लेकर पोस्मार्टम के लिए भेज दिया और तहरीर के आधार पर कारवाई करने में जुट गई है उसके जो मैका पच्छे उसके ठाना गगल हडी में उन्होंने एक दहेज मित्तु का अभियोग दर्च कराया है पती, पती के भाई, भावी और उसके बहन बहनोई के खिलाफ और पुस्टमार्टम रिपोर्ट में अभी विश्रा सुरच्छित किया गया है हमारी बैन की साधी जिला साहरनपुर के गाउं सेयद माजरा के कमार हुषैन, सनोप, समसाद हुषैन के लड़के से हुई थी पूरे रीतिर्यवाज से, मुस्लिम रीतिर्यवाज से और हैस्यत उनसार देज भी दिया था हम लोग ने लक्सर उपजillादिकारी वेवग गुपता की तरफ से अवैद खरनन परिवहन करते वहनों पर कड़ी कारवाई की गई है उपजिलादिकारी ने बताया कि उनकी तरफ से दबिश के दरान अवैद खरनन परिवहन करते हुए नौट ट्रेक्टर टॉली पकड़े गए हैं जिनके खिलाब कारवाई की जा रही है मुख्यमंत्री पुश्का सिंग धामी देव प्रियाग विधान सभा के दौरे पर रहे जहां मुख्यमंत्री पुश्का सिंग धामी ने 37 करोड की लागत से बनने जा रही जाकनी मनी चौरस पेजल पंपिंग योजना कशिला न्यास किया इजोरान प्रदेश के कैबनेट मत्री डॉक्टर हरक सिंग रावस सुगोध उनियाल स्थानिय विधायक नोद कंडारी भी कारकर में मौझूद रहे इजोरान मुख्य मंत्री ने जन सभा को भी संबोधित किया साती प्रदेश सरकार की तरफ से चलाई जा रही योजनाओ को जनता के बीश रखा वही देव प्रियाग विधान सभा के दूर दराज इलाकों को पांच इंबुलन्स के सौगाद दी इजोरान मुख्य मंत्री ने कई अन्ने घोशनाय दिकी और कहा कि सकार पते घोशना को धरातल पर उतार रही है लालकों नेशनल हाईवे में आचानव कुस्ता में अफरत तफरी फैल गई जो वेक कार में आग लग गई और ये आग देखते देखते इतनी भयानक थी कि कई घंटों तक आग जलती रही मौकर पर पहुंचे प्रशासन ने पार्विगेट की गारी मंगवाई जिसके बाद आग पर कामू पाए गया वहीं गारी माली का कहना है कि वो यूपी से हलदवानी की तरफ कार लेकर सर्विस सेंटर जा रहा था तब ये अचाना कार में भीशन आग लग गई महंगाई दिन बर दिन आस्माच हो रही है जिसके चलते पेट्रो डिजल की महंगाई के बाद CNG और PNG भी महंगी हो गई है CNG की कीमत प्रती किलोग्राम 2.40 रुपे बढ़ी है वहीं कीमत बढ़ने के बाद शोहर में CNG 70.50 रुपे हो गई है PNG की कीमत में भी 2 रुपे स्टैंडर्ड क्यूबिक मीटर की बढ़ोतरी होई झाल झाल